अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं बालों की वो टिप आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ जिससे बाल बहुत तेज़ी से सेहतमंद होंगे, घने होंगे और लंबे होंगे। लेकिन उससे पहले विटामिन्स के बारे में भी थोड़ी सी बात कर लेते हैं, जिससे हमें पता चल सके कि विटामिन्स हमारे बालों में क्या किरदार अदा करते हैं। खुशनुमा और सेहतमंद बालों के उसूल के लिए विटामिन ए विटामिन ए की कमी से बाल रूखे और बेजान हो जाते हैं। विटामिन ए की कमी के ज़्यादा होने से गंज हो जाता है और छोटे छोटे धब्बे जैसे आ जाते हैं सर में। इसलिए दूध, गाजर, मूली, हरी सब्जियों को रोज़मर्रा खुराक में रखें। विटामिन बी विटामिन बी की मुनासिब मिकदार की मौजूदगी से बाल घने, सेहतमंद और चमकदार रहते हैं। इसके लिए खमीरी गोलियाँ, अनाज, गंदम, मूंगफली, दालें, बकरे की कलेजी, मुर्गी, दूध, केले, अंडे रोज़मर्रा की खुराक में शामिल रखें। और विटामिन सी विटामिन सी की कमी से बाल तेज़ी से गिरने लगते हैं। इसके लिए किन्नू, नींबू या कोई तुर्श फल ग़िज़ा में ज़रूर शामिल करने चाहिए। अक्सर लोगों को अपने बालों की ट्रीटमेंट के लिए बड़े बड़े सैलून जाना पड़ता है ठीक ठाक रकम खर्च करते हैं। कुछ दिन तक बालों में बड़ा अच्छा रिज़ल्ट दिखाई देता है, बाद में फिर रूखे, फीके, उलझे हुए नज़र आने लगते हैं। आप घर बैठे बग़ैर किसी ख़र्चे के अपने बालों को सेहतमंद और खुशनुमा बना सकते हैं। बालों में चमक पैदा करने के लिए, उन्हें शाइनी बनाने के लिए विटामिन ई बहुत अहम किरदार अदा करता है। एलोवेरा में विटामिन ई भरपूर होता है। मैं फिर आप लोगों से यही कह रही हूँ कि बालों की बेहतरी के हवाले से जो भी टिप आप लोगों को बताती हूँ या बता रही हूँ, इस अमल को करके तो देखें, फ़ायदा ना हो तो फिर कहिएगा। चले मैं आपको किसी मखसूस ऑयल का नहीं कह रही, जो भी ऑयल आप बालों के लिए यूज़ करते हैं उसे अपने बालों के मुताबिक प्याली में निकाल लें, जितनी ज़रूरत हो हस्ब ज़रूरत निकाल लें और ऑयल के हिसाब से ही एलोवेरा खूब अच्छी तरह फेंट के उसमें शामिल करें। जितना ऑयल हो उतना एलोवेरा शामिल कर लें और एलोवेरा अगर ज़्यादा हो जाए तो भी कोई बात नहीं, एलोवेरा फ़ायदा ही करता है, नुकसान नहीं करता। एलोवेरा जेल को खूब अच्छी तरह फेंट लीजिए चमचे की मदद से या फॉक की मदद से, उसको खूब अच्छी तरह फेंट लें और फिर उसे ऑयल में मिक्स कर लीजिए जो आपको अपने बालों में लगाना है। बालों की जड़ों जड़ों में लगाइए, खूब अच्छे से मसाज कीजिए और जो बाकी बच जाए उसको बालों के ऊपर ऊपर लगा लीजिए। और जब भी सर में ऑयलिंग करें इसी तरह एलोवेरा और तेल को मिक्स करके करें। रात भर लगा रहे तो बहुत ही अच्छा है, वरना सारे दिन में आप किसी भी टाइम दो घंटे के लिए अप्लाई कर लें तो बेहतर है। उसके बाद शैम्पू कर लीजिए। अगर आप इस अमल को करते रहे तो यकीन जानिए दुआएं देंगे आप लोग मुझे। मर्द, औरत, बच्चे, बूढ़े सब इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। ओके दोस्तों, अल्लाह हाफिज़।